Hello दोस्तों, मेरा नाम है शराफत, आप देख रहे हैं Uno Gulf यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Saudi Arab का Mofa number check करना और वेरीफाई करना। बहुत इजी है, बहुत आसान है। अब आप अपने मोबाइल फ़ोन से, आप अपने पासपोर्ट नंबर से आप अपना Mofa number पता कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं। तो चले चलते हैं दोस्तों, हम सीखते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आपसे, आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए हमेशा लाते रहता हूँ। तो चले चलते हैं दोस्तों, सीखते हैं।
Hello दोस्तों, अब हम आ गए मोबाइल स्क्रीन के तरफ। तो सबसे पहले आप क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे या गूगल ब्राउज़र। तो यहाँ आप देख सकते हैं गूगल, तो हम सिंपली गूगल ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं गूगल ब्राउज़र सर्च बार, तो सिंपली आप उस पर क्लिक कर लेंगे और सिंपली आपने गूगल ब्राउज़र सर्च बार में visa dot mofa dot G O V dot S A visa person लिख करके सर्च कर लेंगे। जैसे मैं लिख रहा हूँ वीज़ा डॉट Mofa डॉट, आप नीचे देख सकते हैं दोस्तों visa dot mofa dot G O V dot S A visa person, तो ये लिख करके गूगल ब्राउज़र में आप सर्च कर लेंगे। सर्च करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे वेबसाइट देखने को मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले नंबर पे आप देख सकते हैं दोस्तों visa dot mofa dot G O V dot S A, तो ये Saudi Arab का ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों Mofa चेक करने का। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप चाहें तो वहाँ से जाके डायरेक्ट चेक कर सकते हैं। तो चले चलते हैं, इसे हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो हो सकता है ये पेज आपको अरबी में देखने को मिले, तो आपको घबराना नहीं है दोस्तों। सबसे ऊपर पे थ्री लाइन आप देख सकते हैं, सिंपली आप उस थ्री लाइन पे क्लिक कर लेंगे। उस थ्री लाइन पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों अरबिक, तो हमारा जैसे ऑटोमेटिक इंग्लिश आ चुका है दोस्तों। अगर आपका पेज अरबिक में होगा तो यहाँ पे इंग्लिश लिख करके आएगा। तो सिंपली आप इंग्लिश पे क्लिक करेंगे तो ये पेज ऑटोमेटिक इंग्लिश हो जाएगा। तो सिंपली हम बैक चले जाते हैं दोस्तों, तो इसे हम कट कर लेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों हम मेन पेज पे आ चुके हैं। उसके बाद थोड़ा सा मैं स्क्रॉल अप कर दूँ दोस्तों, ताकि सारे स्टेप आप लोग क्लियर देख सकें। तो जैसे सबसे पहले नंबर पे यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों पासपोर्ट नंबर और यहाँ बॉक्स, तो सिंपली इस बॉक्स पे आप क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आप अपना पासपोर्ट नंबर लिख लेंगे। पासपोर्ट नंबर लिखने के बाद दोस्तों नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं करेंट नेशनैलिटी और यहाँ बॉक्स और यहाँ तीर के आइकन, तो सिंपली आप उस तीर के आइकन पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ से आप अपना नेशनैलिटी सेलेक्ट कर लेंगे। आप इंडिया से हैं तो इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे, पाकिस्तान से हैं तो पाकिस्तान, बांग्लादेश से हैं तो बांग्लादेश। तो जैसे हम इंडिया से हैं दोस्तों, तो यहाँ आप देख सकते हैं इंडिया आ चुका है और यहाँ राउंड, तो सिंपली आप उस राउंड पे चेक मार्क कर लेंगे, यानी उस राउंड पे आप क्लिक कर लेंगे। उस राउंड पे क्लिक करते ही आपका नेशनैलिटी सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों वीज़ा टैप और यहाँ बॉक्स और यहाँ तीर के आइकन, तो सिंपली आप उस तीर के आइकन पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ से आप अपना वीज़ा टाइप सेलेक्ट कर लेंगे कि आपका जो वीज़ा है वो टूरिस्ट वीज़ा है या एम्प्लॉयमेंट वीज़ा है या हज वीज़ा है या उमरा वीज़ा है, तो वो सेलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे जो हमारा वीज़ा है दोस्तों वो वर्क वीज़ा है, तो यहाँ आप देख सकते हैं
वर्क और यहाँ राउंड, तो सिंपली आप उस राउंड पे चेक मार्क कर लेंगे, यानी उस राउंड पे आप क्लिक कर लेंगे। उस राउंड पे क्लिक करते ही आपका वीज़ा टैब सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों, वीज़ा इशू अथॉरिटी, तो ये कह रहा है दोस्तों जो आपका वीज़ा स्टाम्प हो रहा है वो कहाँ से हो रहा है। तो यहाँ बॉक्स देख रहे हैं और यहाँ तीर के आइकन, तो सिंपली आप उस तीर के आइकन पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ से आप अपना वीज़ा स्टाम्पिंग सेंटर सेलेक्ट कर लेंगे कि आपका जो इंडिया में वीज़ा स्टाम्प हो रहा है वो दिल्ली से हो रहा है या मुंबई से हो रहा है, तो वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो जो हमारा वीज़ा स्टाम्प हो रहा है दोस्तों वो मुंबई से है, तो हम यहाँ पर मुंबई सेलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे यहाँ आप देख सकते हैं मुंबई आ चुका है और यहाँ राउंड, तो सिंपली आप उस राउंड पे क्लिक कर लेंगे, यानी उस राउंड पे चेक मार्क कर लेंगे। उस राउंड पे क्लिक करते ही आपका वीज़ा इशू अथॉरिटी सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों इमेज कोड और यहाँ पे कुछ नंबर, तो सिंपली ये नंबर आप यहाँ देख सकते हैं बॉक्स, तो सिंपली इस बॉक्स पे आप क्लिक कर लेंगे और सिंपली ये नंबर आप यहाँ पे टैप कर लेंगे। इमेज कोड लिखने के बाद दोस्तों नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं सर्च, तो सिंपली आप सर्च पे क्लिक कर लेंगे। सर्च करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपका Mofa का पूरी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे सबसे पहले आपका फ़ोटो देखने को मिल जाएगा। उसके बाद सबसे ऊपर पे आप देख सकते हैं दोस्तों एप्लीकेशन नंबर और यहाँ कुछ नंबर देखने को मिल रहा है जो ई से स्टार्ट है, तो ये आपका Mofa number है। ठीक है दोस्तों, इसे Mofa number भी कहते हैं और एप्लीकेशन नंबर भी कहते हैं। उसके बाद नीचे देख सकते हैं दोस्तों एप्लीकेशन डेट, तो यानी आपका Mofa किस तारीख को लगा तो वो तारीख आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगा। अगर आपका Mofa लग चुका होगा दोस्तों तो यहाँ पे पूरी डिटेल शो करेगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अगर आप चाहते हैं इस Mofa को पीडीएफ में सेव करना तो या डाउनलोड करना, तो सिंपली नीचे एक स्टेप है दोस्तों, मैं थोड़ा सा स्क्रॉल अप कर दूं ताकि सारे डिटेल आप लोग क्लियर देख सकें। तो जैसे यहाँ एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों प्रिंट, तो सिंपली आप उस प्रिंट पे क्लिक कर लेंगे। प्रिंट पे क्लिक करते ही आपका जो Mofa का पीडीएफ है दोस्तों वो देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों पीडीएफ, तो सिंपली आप उस पीडीएफ पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों सेव, तो सिंपली आप सेव पे क्लिक कर लेंगे। सेव पे क्लिक करते ही आपका जो Mofa का पीडीएफ है दोस्तों वो आपको गैलरी में सेव हो जाएगा, यानी डाउनलोड हो जाएगा। मैं एक मरतबा आपको दिखा भी दूँ दोस्तों। हम सिंपली बैक होम पेज पे चले जाएंगे। उसके बाद हम सिंपली फाइल पे चले जाएंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं फाइल, तो हम सिंपली फाइल को ओपन कर लेंगे। उसके बाद यहाँ एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों डाउनलोड, तो सिंपली डाउनलोड पे क्लिक कर लेंगे। डाउनलोड पे क्लिक करते ही यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों पहले नंबर पे वीज़ा प्लेटफॉर्म, तो ये हमारा डाउनलोड हो चुका है। हम सिंपली इसे ओपन कर लेते हैं। जैसे यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा Mofa का जो पीडीएफ है वो सेव हो चुका है। तो कुछ इस तरह से बहुत इजी, बहुत आसान तरीके से आप अपना Mofa number check कर सकते हैं और आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों कि आपने अपना Mofa number check करना और डाउनलोड करना सीख लिए। किसी तरह का डाउट है दोस्तों तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.